हेलो गाइस, मैं हूं आर्यन। गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप Canara Bank के सेविंग्स अकाउंट यूज करते हैं, यानी अगर आपके पास Canara Bank के सेविंग्स अकाउंट मौजूद है और आप उस अकाउंट को बंद करना चाहते हैं, तब सेविंग्स अकाउंट बंद करने पर कितना चार्जेस लगने वाला है और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि किस तरह के सेविंग्स अकाउंट के ऊपर चार्जेस लगने वाला है। ये सभी बातें डिटेल्स में बताएंगे, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो गाइस, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Canara Bank में काफी तरह के सेविंग्स अकाउंट मौजूद है, जैसे Canara Bank savings bank deposit account, Canara Bank small savings bank deposit account, Canara Jeevan Dhara SB account for senior citizen, Canara savings bank account etcetera. तो आपका सेविंग्स अकाउंट किसी भी टाइप्स के हो, हर टाइप्स के सेविंग्स अकाउंट के ऊपर सेविंग्स अकाउंट क्लोज करने पर सेम तरह से चार्जेस लगने वाला है। तो चलिए अब जान लेते हैं अगर आप Canara Bank के सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब किस तरह से चार्जेस लगने वाला है और कितना चार्जेस लगने वाला है। तो गाइस, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर आप Canara Bank के सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के चौदह दिन के अंदर सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब किसी भी टाइप्स के सेविंग्स अकाउंट के ऊपर कोई भी चार्जेस नहीं लगने वाला है, यानी आप फ्री में ही सेविंग्स अकाउंट बंद कर पाओगे। गाइस, अगर आप सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के चौदह दिन के बाद और मैक्सिमम एक साल के बीच में, यानी पंद्रह दिन से एक साल के बीच में सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब Canara Bank के हर तरह के सेविंग्स अकाउंट के ऊपर दो सौ रुपया चार्जेस लगने वाला है। और गाइस, अगर आप सेविंग्स अकाउंट ओपन करने के एक साल के बाद सेविंग्स अकाउंट बंद करते हैं तब हर तरह के सेविंग्स अकाउंट के ऊपर एक सौ रुपया चार्जेस लगने वाला है। तो गाइस, आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर कोई डाउट रहे तो comment करके जरूर बताएं, मैं आपका comment का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.